सब्सक्राइब कीजिए Itihas Bodh चैनल को और प्रेस करें बेल आइकन, पाइए सबसे पहले एजुकेशनल वीडियोज।
दोस्तों, आज हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं लेक्चर नंबर फाइव को, ठीक है? ये मध्यकालीन भारतीय इतिहास से संबंधित लेक्चर है। जैसा कि आप सभी को पता है, हमने 500 वन लाइनर सीरीज शुरू की है मध्यकालीन भारतीय इतिहास की। इससे पहले हम प्राचीन भारतीय इतिहास की 500 वन लाइनर सीरीज को कंप्लीट कर चुके हैं, तो वो लेक्चर भी जाके आप देख सकते हैं। वो 15 से 18 लेक्चर है, उनको भी जाके आप देख सकते हैं, आप प्लेलिस्ट में चेक कर सकते हैं। जो मैं ये वन लाइनर आपके साथ डिस्कस कर रहा हूँ, ये मेरे खुद के नोट्स है जो मैंने जेआरएफ की प्रिपरेशन के टाइम बनाए थे। तो फ्रेंड्स, ये आपके लिए काफ़ी यूजफुल होने वाले हैं NTA NET JRF SET assistant professor और PGT History के लिए। वीडियो को शुरू करने से पहले मैं अपने बारे में बता दूं, ये मेरा प्रोफाइल है। मेरा नाम Prakash chauhan है। मैंने बीए ऑनर्स History से किया है और मेरा मास्टर डिग्री भी History से हुआ है। मेरा स्पेशलाइजेशन है मॉडर्न Indian History और मैं NTA NET JRF qualify हूँ और चार टाइम मैंने नेट क्वालिफाई किया है। मैं हिमाचल प्रदेश सेट भी क्वालिफाई हूँ। वर्तमान में मैं m.phil कर रहा हूँ हिमाचल प्रदेश यूनिवर्सिटी शिमला से। वीडियो को शुरू करने से पहले फ्रेंड्स प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दे। आपके लाइक से मुझे मोटिवेशन मिलता है ताकि आपके लिए और भी ऐसी वीडियो मैं लेकर आऊँ। तो वीडियो में कम से कम 500 लाइक होने चाहिए। चलिए शुरू करते हैं। हमारा पहला प्रश्न है आज का। आज हम 250 तक कंप्लीट करने वाले हैं। 250 पहला प्रश्न है, सर्वप्रथम सेना में घोड़े के महत्व को समझा एवं सर्वप्रथम सेना में मुसलमानों को भर्ती किया। ये सुल्तान था देवराय प्रथम। नेक्स्ट, सेना में सर्वप्रथम 2000 तुर्क धनुर्धारियों की नियुक्ति देवराय द्वितीय ने की थी। किसने की थी? देवराय द्वितीय ने। नेक्स्ट है, सर्वप्रथम वीर नरसिंह ने कुछ सीमित क्षेत्रों में विवाह कर हटा दिया था। ठीक है, सीमित क्षेत्रों में विवाह कर को हटा दिया था। किसने? नरसिंह, वीर नरसिंह जो था। कृष्ण देवराय ने संपूर्ण साम्राज्य से विवाह कर को समाप्त कर दिया था और कृष्ण देवराय ने पूरे साम्राज्य से विवाह कर को हटा दिया था तथा विधवा से विवाह करने वालों को विवाह कर से मुक्त कर दिया था। जो कोई भी विधवा से विवाह करेगा उसको विवाह कर नहीं देना पड़ेगा, उसने पूरी तरह से मुक्त कर दिया था। नेक्स्ट है, अच्युत देवराय ने अपना राज्यारोहण राजधानी में ना कराकर तिरुपति एक कालहस्ती में करवाया। ये ऐसा शासक था विजयनगर साम्राज्य का अच्युत देवराय, जिसने अपना जो राज्य अभिषेक है, राजरोहण है, वो अपनी राजधानी में ना कराकर तिरुपति में एक कलाहस्ती में करवाया था। अगला हमारा प्रश्न है, अच्युत देवराय ने नायकारों की स्वेच्छाचारिता को रोकने के लिए महामंडलेश्वर की नियुक्ति की थी।
नेक्स्ट है नायकार पोलिगर व्यवस्था। जो ये नायकार थी विजयनगर साम्राज्य में एक व्यवस्था थी। ये व्यवस्था थी कि जो नायक था, नायक को वेतन के बदले राज्य का एक विशेष भूखंड प्रदान किया जाता था। ऐसे भूखंड को अमरम कहा जाता था। क्या कहा जाता था? अमरम। इसे सर्वप्रथम बारंगल के, ये किया गया था बारंगल के काकतीय ने। अगला है आयकर व्यवस्था। आयकर जो व्यवस्था थी, ये बारह शासकीय अधिकारियों का एक समूह होता था। उनको केंद्र से वेतन के रूप में मान्य भूमि प्राप्त होती थी। नेक्स्ट, हरिहर प्रथम के सिक्कों पर हनुमान एवं गरुड़ आकृति का अंकन था। हनुमान और गरुड़ गरुड़ का अंकन किसके सिक्कों पर था? हरिहर प्रथम के। तुल्लुव वंश के सिक्कों पर लक्ष्मी नारायण की आकृति के अंकन के साथ साथ गरुड़, उमा, महेश्वर, वेंकटेश, बालकृष्ण की आकृति का अंकन है। अगला है अग्रहारो। ये शिक्षा के केंद्र थे। में केवल वेद की शिक्षा प्रदान की जाती थी। ओनली वेदास एजुकेशन प्रोवाइड की जाती थी। अगला है राघव पांडवीय पिंगली सुरल द्वारा रचित ऐसा महाकाव्य है जिसे एक तरफ़ से पढ़ने पर रामायण एवं दूसरी तरफ़ से पढ़ने पर महाभारत की कहानी बन जाती है। नेक्स्ट है अहमद शाह ने बारंगल को जीता एवं उसने गुलबर्गा की जगह 1425 में बीदर को राजधानी बनाया। बीदर का नाम मोहम्मदाबाद रखा। क्या रखा गया था? मोहम्मदाबाद। महमूद गवा ने संपूर्ण साम्राज्य की भूमि का सर्वेक्षण करवाया। जो महमूद गवा था, उसने संपूर्ण भूमि का सर्वेक्षण करवाया। इस हेतु उसने तगा नामक स्केल का विकास किया। नेक्स्ट है, बरार ऐसा मुस्लिम राज्य था जो विजयनगर के विरुद्ध मुस्लिम संघ, जो विजयनगर के विरुद्ध मुस्लिम संघ थे, बीजापुर था, अहमदनगर था, गोलकुंडा था, उसमें शामिल नहीं हुआ। शामिल नहीं हुआ। बरार ही सर्वप्रथम मुस्लिम साम्राज्य बहमनी से अलग हुआ। बरार ही सबसे पहले क्या है? मुस्लिम साम्राज्य जो था, बहमनी से अलग हुआ। तेरह सौ अठानवे में तैमूरलंग के आक्रमण के समय कश्मीर का शासक सिकंदर शाह था। कश्मीर का शासक कौन था? सिकंदर शाह। कश्मीर 1586 में अकबर ने मुगल साम्राज्य में मिलाया। जौनपुर को सिकंदर लोदी ने दिल्ली सल्तनत में मिलाया। मालवा जीतने वाला पहला मुगल बादशाह हुमायूं था तथा मालवा को मुगल साम्राज्य में 1561 में अकबर के शासनकाल में मिलाया गया। ठीक है, मालवा को सबसे पहले विजित किसने किया था? हुमायूं ने, और मालवा को मुगल साम्राज्य में 1561 में अकबर ने मिलाया था। गुजरात बारह में सर्वप्रथम अलाउद्दीन खिलजी ने दिल्ली सल्तनत में मिलाया।
गुजरात पंद्रह में अकबर के समय मुगल साम्राज्य में मिलाया गया। सल्तनत काल की अगर हम बात करें तो बारह सौ सतानवे में मिलाया गया और मुगल काल में पंद्रह सौ बहत्तर तिहत्तर में अकबर के समय, और बंगाल भी अकबर के समय ही मुगल साम्राज्य में मिलाया गया। अगला प्रश्न है, उड़ीसा के पुरी जगन्नाथ मंदिर का निर्माता अनंत वर्मा चंडगंग था। नेक्स्ट है, पुरी में कोणार्क सूर्य मंदिर, काला पेगोडा भी इसको बोला जाता है, काला चैत्य का निर्माण नरसिंह देव प्रथम ने किया। जो ये कोणार्क का सूर्य मंदिर है, इसका निर्माण नरसिंह देव प्रथम ने किया था। लिंगराज मंदिर पूर्ण विकसित नागर शैली का सबसे अच्छा उदाहरण है। अगला है राजरानी मंदिर, अंत वासुदेव मंदिर, बेताल भट्ट मंदिर के शिखर द्रविड़ शैली के हैं। तो नेट में इस तरह से प्रश्न आ सकता है कि कौन से मंदिरों के शिखर द्रविड़ शैली के हैं। तो इसमें आपका राजरानी मंदिर है, अनंत वासुदेव मंदिर है, बेताल देवल मंदिर है। नेक्स्ट है, खुरासन के सुल्तान शाहरुख ने अब्दुल रजाक को देवराय द्वितीय के दरबार में भेजा था। खुरासन का जो शासक था शाहरुख, उसने अब्दुल रजाक जो विजयनगर साम्राज्य में आया था, देवराय द्वितीय के दरबार में आया था। मनुचरित्र की रचना जिसमें विजयनगर साम्राज्य का विस्तृत विवरण मिलता है, अलासी पदेना ने की थी। नेक्स्ट है, भटकल में एक किले के निर्माण के लिए पुर्तगाली गवर्नर अल्बुकर्क ने किससे अनुमति का अनुरोध किया था? ये क्या था? कृष्ण देवराय से। विजयनगर के किस शासक ने चीन में अपना राजदूत भेजा था? ये भेजा था बुक्का प्रथम ने। नेक्स्ट है, यक्षगान शैली सर्वप्रथम विजयनगर साम्राज्य में विकसित हुई। यक्षगान जो शैली थी एक नृत्य की शैली थी जो विजयनगर साम्राज्य में क्या है, विकसित हुई। गुजरात के किस शासक को पुर्तगालियों ने धोखे से उस समय डुबो दिया जब वो अपने जलयान पर था? गुजरात का जो शासक था, पुर्तगालियों ने उसको क्या है, समुद्र में डुबो दिया, वो था बहादुर शाह। हुसैन शाह ने भागवत पुराण का बंगला अनुवाद मालाधर बसु से करवाया। भागवत पुराण का जो बंगला अनुवाद था ये मालाधर बसु ने किया था, जिसकी उपाधि थी गुणराज खां। अपनी कृति में अपने पति के विजय अभियानों का वर्णन करने वाली कवयित्री गंगा देवी थी। मूल्यवान सांख्यिक आंकड़ों का संकलन करने वाले अबू फजल पहले इतिहासकार थे। सर्वप्रथम फतना का सिद्धांत प्रस्तुत करने वाले विद्वान आंद्रे बिंके थे।
नेक्स्ट है, मुगल काल में भारत पहुंचने वाला प्रथम अंग्रेज यात्री थॉमस स्टीवंस था। अगला हमारा प्रश्न है, फतेहपुर एवं आगरा पहुंचने वाला पहला अंग्रेज व्यापारी राल्फ फिच था। जहांगीर के दरबार में प्रवेश करने वाला प्रथम अंग्रेज हाकिंस एवं द्वितीय पॉल कैनिंग था। नेक्स्ट है, बादशाह की उपाधि सबसे पहले बाबर ने 1506-7 में काबुल एवं 1526 में भारत में पानीपत के युद्ध के बाद धारण की। नेक्स्ट है, गाजी की उपाधि धारण करने वाला पहला शासक बाबर था। उसने 1527 में यह उपाधि धारण की थी। जीवनी लेखकों का राजकुमार तथा आजीविका ढूंढने वाला सैनिक बाबर को ही कहा जाता है। नेक्स्ट है, प्रोफेसर रशबुक विलियमसन ने बाबर को साम्राज्य निर्माता एवं डेसिसन रोस ने मैकावली के समतुल्य माना है। बाबर एशिया का प्रथम सुल्तान था जिसने गोला बारूद का सर्वप्रथम प्रयोग किया था। नेक्स्ट एक फरिश्ता की स्टेटमेंट है। फरिश्ता के अनुसार किस्मत के हाथ गेंद बना वो शतरंज का बादशाह जैसे एक से दूसरी जगह भागता और समुंदर के किनारे पड़े कंकड़ के समान ठोकरे खाता रहा। ये स्टेटमेंट बाबर के बारे में बताई गई है और किसने बताई है? फरिश्ता ने। अगला है, पहला मुगल वजीर निजामुद्दीन खलीफा था। बाबर पहला मुगल बादशाह था जिसने अपनी आत्मकथा लिखी और सल्तनत काल में फिरोज शाह तुगलक ने अपनी आत्मकथा लिखी थी। मैंने पहले भी डिस्कस किया है। बाबर की आत्मकथा क्या थी? तुज़ुक-ए-बाबरी, जो उसने क्या है तुर्की भाषा में लिखी थी। नेक्स्ट है गजे बाबरी, एक सड़क माप हेतु एक इकाई थी एवं रहट जो पर्शियन भील है का सर्वप्रथम उल्लेख तुज़ुक-ए-बाबरी में मिलता है। बाबर की आत्मकथा में ही पर्शियन भील और गजे बाबरी का उल्लेख मिलता है। नेक्स्ट है 1535 में गुजरात एवं मालवा जीतने वाला पहला मुगल बादशाह हुमायूं था। नेक्स्ट है पंद्रह में हुमायूं ने गोंड को विजित किया और इसका नाम जन्नताबाद रखा। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में इतना ही। प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आपने अभी तक Itihas Bodh टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन नहीं किया है तो आप Itihas Bodh टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए। आपने अपने मोबाइल में टेलीग्राम को इंस्टॉल कर लेना है और ऊपर सर्च बॉक्स में हिंदी में Itihas Bodh लिखना है। वहां से आप Itihas Bodh ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं ताकि आपको लेटेस्ट वीडियो के नोटिफिकेशन मिलते रहे। और अगर आपको मेडिएवल का पीडीएफ चाहिए जो वन लाइनर है उसका पीडीएफ चाहिए तो आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं। इसके साथ ही हमारे ढाई सौ जो वन लाइनर है वो भी समाप्त हो गए।